Subscribe कीजिए parmarhomemade चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं पिज़्ज़ा। तो सबसे पहले pizza dough तैयार कर लेते हैं। और pizza dough बनाने के लिए यहाँ पर हम हमने पहले से ही थोड़ा सा हल्का सा गर्म पानी लिया है। पहले हम सबसे पहले ईस्ट को एक्टिवेट कर लेते हैं और इसके लिए यहाँ पर हमने थोड़ा सा हल्का सा गर्म पानी लिया है, करीब दो से तीन चम्मच है यहाँ पर। और अब हम इसमें आधा चम्मच के आसपास ईस्ट डालेंगे। यहाँ हमारे पास जो ईस्ट है वो एक्टिव ड्राई यीस्ट है और आधा चम्मच ईस्ट डालेंगे और एक चम्मच इसमें हम शुगर पाउडर भी डालेंगे। ये हमने चीनी को पीस लिया था वो भी डालेंगे इसमें और ये धीरे से इसको अच्छे से ऐसे मिला लेंगे और इसे हम करीब दस मिनट तक ऐसे ही नॉर्मल टेम्परेचर पर एक्टिव होने के लिए छोड़ देंगे। और ये फाइनली फ्रेंड्स करीब दस मिनट हो चुके हैं और जो आप देख सकते हैं ईस्ट जो है एक्टिवेट हो गई है और इसे हम थोड़ी देर साइड में रख लेंगे। और डो तैयार करने के लिए यहाँ पर हमने जो एक कप मैदा लिया है वो यहाँ पर लेंगे हम डिश में और इसमें हम आधा कप मिल्क पाउडर डालेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने आधा कप मिल्क पाउडर लिया है वो डालेंगे और एक चम्मच नमक डालेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमने ईस्ट ली है वो डालेंगे इसके बीच में। आप देख सकते हैं ईस्ट हमारी काफ़ी एक्टिवेट हो गई है और इसे हम हाथों से अच्छे से मिला लेंगे। और इसमें हम एक चम्मच तेल डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए अच्छे से डो तैयार कर लेंगे। और जो ये हम पानी डालने वाले हैं वो थोड़ा सा हमने गर्म पानी लिया है, थोड़ा सा हल्का सा गर्म पानी है ये। और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अच्छे से डो तैयार कर लेंगे, एक साथ पानी नहीं डालेंगे।
और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने बहुत ही अच्छे से डो तैयार कर लिया है और इसे हमने करीब दस से बारह मिनट तक अच्छे से नीड कर लिया था, अच्छे से गूंथ लिया था। और ये हमने बहुत ही अच्छे से पिज़्ज़ा का डो तैयार कर लिया है। अब हम इसे अलग से बर्तन में ले लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हम इस डो को बर्तन में ले लेंगे और इस बर्तन को हमने पहले से ही चिकना कर लिया है थोड़ा सा तेल लगाकर। और अब अब हम इस डो को इसमें रखेंगे, बस बर्तन में रख लेंगे हम इसे। आप देख सकते हैं यहाँ पर। और इसे अब हम कवर कर लेंगे प्लास्टिक रैप से, इसे हम अच्छे से कवर कर लेंगे। अगर आपके पास अब प्लास्टिक रैप ना हो तो आप इसके ऊपर कोई साफ़ सुथरा अच्छा सा कॉटन का कपड़ा भी रख सकते हैं इसके ऊपर। और यहाँ पर हमारे पास प्लास्टिक रैप है तो हम प्लास्टिक रैप से इसे अच्छे से कवर कर लेंगे इसे। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने अच्छे से कवर कर लिया है। और इसे हम करीब नॉर्मल टेम्परेचर पर रखते हुए चार से पाँच घंटे तक, मिनिमम चार पाँच घंटे तक ऐसे ही छोड़ देंगे नॉर्मल नॉर्मल टेम्परेचर पर रखते हुए। So friends, let's see after some time. और फाइनली फ्रेंड्स ये पाँच से छः घंटे हो गए हैं और आप देख सकते हैं जो हमारा pizza dough है वो साइज़ में भी डबल हो गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी साइज़ है वो डबल हो गई है। और अब हम इस प्लास्टिक रैप को निकाल लेंगे और फाइनली ये हमारा pizza dough अब पिज़्ज़ा बनाने के लिए रेडी हो गया है। और आप देख सकते हैं इसकी साइज़ डबल हो गई है।
और फाइनली फ्रेंड्स ये हमारा pizza dough तैयार हो गया है। इस तरह आप अपने घर पर भी pizza dough तैयार कर सकते हैं। अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि हमारे वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहे। और इस रेसिपी की कंप्लीट प्रोसेस हमने डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहां से कंप्लीट प्रोसेस देख सकते हैं। And thank you for watching our video friends, and let's enjoy it.